बच्चो मैं सभी का सावगत करता हुआ फिजेज गायन मुकेशन एक चैनल पर आज बच्चो बहुत इंपोर्टन चक्टर से आपके लिए क्रिक विजन एंडरपेड या फास्ट विजन बोलो क्योंकि बच्चो ये चाप्टर आपको मिनिमम से मतलब मैक्जिमम टु मैक्जि है बच्चो देखो कोश्च्ट का वरिएशन होते रहता है मैक्जिमम आज तक 4 खोश्च्ट सा आचुके मैं वह माग्जिमम की बात कर अओ ने तो बहुत सरे बच्च्चे सुर्ड इस कोश्चन पर में तो 3 और इसमें तो 4 आ गया कोशन्स बहुत इंपोर्टन जप्टर होंगा फिर आमारे लिए बच्चो यह तो बहत ही जादा है बहुत आपको पता है addm molecule nuclei यैवी बहुत इंपोर्टन चप्टर बच्चो और यह भी चप्टर बहुत इंपोर्टनेस है चार questions बहुत है, आज का वीडियो अन तक देखना बहुत जुरुरी है, हर बच्चे ने देखना चाहिए, और शेर करना चाहिए, लाइक करना चाहिए, और जो बच्चे नहीं उन्होंने, subscribe भी करना चाहिए, तो सबसे पहले बच्चो, सबसे पहला सवाल होगा अपका बोर्स पॉसुलेट सेकंड थर्ड, आप इन पॉसुलेटरी से रेडियोस ऑफ बोर्स अर्विट निकाल सकते हैं, देखो, निकाल सकते हैं जैसे कि फर्स्ट एक्वेशन यह वी स्क्वेर ड़ाट बाई र है, वन बाई 4 पाई अपसलों नॉट ए स्क्वेर ड़ाट बाई आर स्क् पॉसुलेटरी जो है, इसका वी निकालो बच्चो, तो क्या यन यच अप्वाण टॉइस पाई यम आर है, अगर इसकी वेल्यू पुट अप करो, देखो यहां पे, मैं एक बता रहा हूं, बाकी आपको करना है, 4 पाई स्क्वेर यम स्क्वेर, आर स्क्वेर, आर स्क्वेर इसक्वेर, पॉर पाई, एपसलोन नॉट, क्या-क्या मारवा सकते हैं, मारवा दो, यह से यह मारवा दिया, यह से यह मारवा दिया, एना, मुझे क्या निकालना है, आर निकालनी थी वेल्यू, सही बच्चो, तो मेरे खाल से यहां पे भी आर है, एक आर है, एक आर है, यह आर इधर आया, तो क्या बश्रा है मेरे पास, देखो बच्चो, ये एपसलों इधर जाएगा, एपसलों नॉट, यान स्क्वेर, याच स्क्वेर, डिएट बाइ, पाई यम, इसक्वेर, ठीक है ना, देखो ये आर की वेली, मतलब बच्चो, आपको निकालना आना चाहिए, ये आपकी टेकनिक डिवलप करो, वी वैसे ही निकाला बच्चो, से मोमिंटम भी वैसे निकाला, मास इंटू वी, देखो ये और ये फार्मूला सेम है कि नहीं, है ना, ये स् इनी फार्मूले देना चाहिए, ये ता, रूल के हिसाब सही, मैं ये क्यों दे रहा हूँ, साथ में फ्रिक्वेंसी, इसका उल्टा करो यार, फ्रिक्वेंसी क्या होती, इसकी उल्टा होती, मतलब, यम, e raised to 4, divided by 4, epsilon square, h cube, n cube, हो गए frequency, acceleration बोलते है, v square by r, तो इसका square करो, य क्योंकि बच्चो, जो गोल चीज गुमरी है, centripetal force तो हो गई होगा, या centripetal acceleration होगा, तो ये चीज़े बच्चो, आप लोगों को, इसके उपर, sure shot, one questions, आने वाला है, कितने percentage guarantee बच्चो, 100% guarantee है, कि पॉसुलेटेरी, पॉसुलेटेरी से आपको, radius of both orbit, अब इसका radius of both orbit, अ पता है न, आपको, तो ये r1 yn square, ये simple formula, क्योंकि इसकी अगर r1 की, मतलब first orbit, second orbit रहा तो, मतलब ये value आपको आना चाहिए, मतलब ये simple चीज़े है, तो ये yn, rn is equal to, तो ये third orbit बोला तो आपको, r1 yn square, तो 3 का square, तो ये r की value भी पता होना चाहिए, तो ये simple simple चीज़े करो ये question 100% बनना है बच्चो, हाँ, ये भी इसके अंदर ही आ रहा है न, हाँ, हाँ, स्वारी, स्वारी, क्यों, क्यों बच्चो, नहीं आ रहा है तो मैं बता दूंगा, kinetic energy, देखो, kinetic energy कैसे निकालेंगे, मेरे पास half mv square r, 1 by 4 pi epsilon not e square by r square, r से r मारवा दो, half करो, half multiply करो, खतम किस 4 to the 8 pi epsilon r, मिल गए बच्चो, खतम किस्सा, potential energy कैसे निकालते, potential into charge of electron, potential होता है, 1 by 4 pi epsilon not, याद होना, potential energy कैसे निकालेंगे, बच्चो, हम लोग, potential होता है, potential multiply charge, potential multiply charge, है न, of electron, तो यहाँ पे potential क्या हमारे पास, minus 1 by 4 pi epsilon not e by r, multiply 4, तो इसका square होगा, बाद में दोनों के add करते हुए, हम लोग, total energy निकालेंगे बच्चो, बास समझ में आ रही है, उसके बाद में बच्चो, इसी से, total energy, inner orbit, और higher orbit की, निकालके, हम लोग, निकालेंगे, बाद में इसमें से, कुछ time constant है, कुछ से constant हो सकते, mass of charge, पता है, 9 10.1 into 10 raise to minus 31, charge 1.6, एना, epsilon, edge, खाली, यह constant है, यह inner orbit है, outer, लोगों को लगता है, final है, यह मतलब final है, inner orbit, वैसे बच्चो, यहाँ पे, lambda, wavelength निकालनी है, एना, तो edge by P, P मतलब momentum, यह इसके form में, यह 1.227, I strong unit root of VV, मतलब potential, बच्चो, बाद में आप लोगों को radius निकालना है, इस item की size भी निकाल सकते है, उसके बाद में आप time period निकाल सकते है, decay law, पता है ना, आप लोगों, mass defect भी निकाल सकते, उसके बाद में, बच्चो, आप लोगों को एक सवाल fix हो गया, इसके उपर, दूसरा सवाल, बच्चो, एक chance हो सकता आपको, कि यहाँ पर इस चीजों के उपर हो सकता है, ठीक है, एक इसके उपर हो सकता है, और जो चोते बच्चो, mass defect, fusion, fusion की उपर ज्यादा concentrate करे, उसके उपर भी एक सवाल, मतलब चार सवाल है, एक सवाल fix है बच्चो, इसके उपर one questions, इसके उपर हर question, मतलब हरा formula को उपर दो दो तिन तिन एक्जांपल चिप wavelength, इसके बाद में disintegration, उसके बाद में half life period, जो भी आपका, इसके उपर mass defect, fusion, fusion, इनके उपर एक सवाल हो सकता है, आप लोगों को छोटी छोटी चीज़ी करते रहे ना बच्चो, ये चाप्टर के उपर अच्छा करना बच्चो, भले आपके लिए, इसके लिए, एक दिन, दो दिन भी लगे तो चलेगा, लेकिन इस चप्टो को अच्छे तरह से concentrate करे, सवाल समझ में आ रहा है, पहले, किसके उपर सवाल, सबसे पहले, बोर्स, पॉसुलिटी, इससे हम लोग speed, velocity, acceleration, जो भी radius of बोर्स अभी, period, angular, जो acceleration हो, sorry, centripetal acceleration हो, angular velocity हो, सभी ये की चीज़े, इससे ही चीज़े बने वाली, बस इतना धान में रखना, इस तिन पॉसुलिटे रहे, दूसरा इसके उपर आने के चांसे से, तिसरा ये चीज़े, चौथा question, mass defect, nuclear fusion, बच्चो, theoretically भी इसमें एक ख़दा सवाल आ सकता है, तो ये आप लोगों को अच्छी तरह से चप्टो क पढ़ना पड़ेगा, ताकि आपका वो सवाल आच्छी तरह से बन पाए, बच्चो, हम लोग इतने approach देनी के क्यों कशेश कर रहे, आपको भी पता है, कि अगर ये पूरे चीज़ आच्छी तरह से करोगे, तो चारम numbers अपके fix है, कैसे होगे, इसका मैंने idea आपको already clear को चक तो thanks for watching this video and best luck for you